श्रद्धा हो, संकल्प हो तो सिद्धि अपने आप मिलती है। संकल्प में विकल्प नहीं होना चाहिए, संकल्प में संशय नहीं होना चाहिए, फिर तो आप राजा हो। क्या असंभव है? कुछ भी असंभव नहीं। केवल आगे बढ़ो, ईश्वर की कृपा तो आपके साथ है ही है। मन को ठीक करना चाहते हो, मन को उन्नत करना चाहते हो, ईश्वर प्राप्ति की लगन बढ़ाना चाहते हो, सेवा में लापरवाही कम करना चाहते हो, संकल्प करो, संशय मत करो, संकल्प करो तो सिद्धि जरूर मिलता है। श्रद्धा ये सिद्धांत है, व्यवहार में और परमार्थ में दोनों में सफल होने का एक ही फॉर्मूला है, वो है श्रद्धा, संकल्प और सिद्धि। श्रद्धा करो, संकल्प करो, सिद्धि जरूर मिलती है। जब तक सिद्धि ना मिले तब तक अविरत लगे रहो। श्रद्धा, संकल्प, सिद्धि। तो श्रद्धा करो पहले कि आप ये कर सकते हो। किसमें श्रद्धा? अपने आप में श्रद्धा। किसमें श्रद्धा? आपके इष्ट में श्रद्धा। किसमें श्रद्धा? शास्त्र वचन में श्रद्धा। श्रद्धा करो, जितनी आपकी निष्ठा दृढ़ होगी उतना ही काम आपका अच्छा होगा। जिसकी निष्ठा दृढ़ नहीं होती उसके पास सब सुविधाएं होती है, सब अनुकूल परिस्थितियां होती है, फिर भी उसके लिए विपरीत हो जाती है जब उसके पास निष्ठा की कमी होती है। और जिसकी निष्ठा अच्छी है, प्रतिकूल परिस्थितियां भी उसके अनुकूल होने लगती है। ये सिद्धांत है। निष्ठा रखो, श्रद्धा रखो, अपने आप में श्रद्धा रखो, अपने गुरु में श्रद्धा रखो। श्रद्धा रखो, फिर संकल्प करो। क्या करना है आपको? संकल्प करो। कृपा तो है ही है, संकल्प करो, उसमें व्यवधान मत डालने दो, संशय मत करो, श्रद्धा करो। अगला स्टेप है संकल्प करो, और जब तक सिद्धि ना मिले तब तक यत्न करते रहो। तो ये तो क्या भगवान का बाप भी मिल जाए, ये तो बहुत छोटी सी बात है। व्यवहार तो बहुत छोटी सी बात है। परमार्थ की बड़ी बड़ी सिद्धियां, पाणिनि आठ बार दूसरी कक्षा में फेल होता है, पाणिनि सात बार फेल होता है। माँ बाप ने कहा कि इससे तो मेरे, माँ ने कहा कि इससे तो मेरे पेट से पत्थर जन्म लेता ना तो भी मुझे खुशी होती, तू ऐसा बुद्धू पैदा हुआ है कि सात सात बार गुरुजी तुझे पढ़ाते हैं और फिर भी तू पास नहीं होता, उत्तीर्ण नहीं होता है, शर्म नहीं आती तेरे को? जो उसके सहपाठी थे वो सातवीं सातवीं कक्षा में चले गए और अब तक ये उसी पहली में बैठा हुआ था। और सातवीं कक्षा वाले बड़ा लंबा लंबा हो, होने लगा, बड़ा होने लगा, फिर भी वो वहीं की वहीं पड़ा है। सहपाठी बहुत उड़ाते थे, मस्ती करते थे, देख बुद्धू है, डब्बू है, डब्बू है, डब्बू है, उसको बात लग गई। तो उसने अपनी माँ से पूछा कि मैं बुद्धिमान बनना चाहता हूँ, क्या करूँ? तो बोले मर जाके, जो करना है कर।
भगवान को प्रकट कर जाके, तब अब तेरे में आएगी बुद्धि। उसको लग गई बात। वो अपने गांव के किनारे में एक, एक था मंदिर, वहां पर दृढ़ता के साथ बैठ गया, किसी भी हाल में मुझे बुद्धिमान बनना, किसी भी हाल। अब नहीं सहन होता है। माँ कहती है कि पत्थर पैदा होता तो अच्छा रहता। मेरे सहपाठी कहते हैं डब्बू है डब्बू है डब्बू है, अब तो मैं विद्वान बन के बताऊंगा, पर कैसे बनूं, कैसे बनूं? माँ ने कहा भगवान को खुश कर बेटा, हो सकता है हो जाए। बैठा रहा, पद्मासन लगाया लगाया तो लगाया, बच्चा था, निर्दोष मन था, भगवान शिव की उपासना करता। कुछ दिन के बाद शिव जी प्रकट होते, आशीर्वाद देते। वही लड़का जो सात बार एक ही कक्षा में फेल होता था, वही पाणिनि आपके संस्कृत के व्याकरण के रचयिता बन गए। जिसको भी संस्कृत पढ़नी है, पाणिनि मुनि का व्याकरण जरूर पढ़ना पड़ता है। कहाँ वो और कहाँ। श्रद्धा है ना, अपने माँ की वचन में श्रद्धा रखी, संकल्प किया, सिद्धि नहीं मिली तब तक लगा रहा, तो पाणिनि मुनि बन गया। इतिहास भरा पड़ा है श्रद्धा, संकल्प और सिद्धियों से इतिहास। तो जिन्होंने भी कुछ ऐसा काम किया है, अपने मन से ऊपर जाके अपने मन को नियंत्रित करने का कार्य हो, या व्यवहार में कुछ उपलब्धि प्राप्त करने का कार्य हो, या परमार्थ की सिद्धि प्राप्त करने का कार्य हो, किसी में भी ये फॉर्मूला लगे बिना काम नहीं होता है। पहला है श्रद्धा करो, अपने आप में श्रद्धा करो, अपने भगवान इष्ट या गुरु में श्रद्धा करो, उसके बाद संकल्प करो, उसमें संशय मत आने दो, जब तक सिद्धि ना हो तब तक लगे रहो।